सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके प्यारे चैनल JR Tutorials में। तो बच्चों कैसे हो और आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई एकदम अच्छी चल रही होगी। सो, जैसा कि आपको पता है कि हमने ऑलरेडी लास्ट लेक्चर में स्टार्ट कर दिया था एक लेसन 11th Biology का, जिसका नाम है सेल डिवीजन, ठीक है, जिसमें हम लोग सेल डिवीजन पढ़ रहे हैं कि एक सेल कैसे डिवाइड होता है, एक सेल कैसे आगे चल के दो सेल्स बनते हैं, उनके अंदर के जो सेल ऑर्गेनेलीज है वो कैसे डिवाइड होने वाले हैं, ठीक है। तो हम लोग ने इस लेसन में क्या क्या पढ़ लिया है, हम लोग ने पढ़ लिया है कि सेल डिवीजन जो सेल साइकिल है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है। थोड़ा सा रिवाइज करो मेरे साथ, लास्ट लेक्चर में हम लोग ने क्या पढ़ा था कि एक सेल साइकिल दो पार्ट में डिवाइड होती है। जो सबसे पहला पार्ट है that is preparation phase, ठीक है, जिसे मैंने क्या बोला था इंटरफेस, ठीक है। और एक पूरी सेल साइकिल कंप्लीट होने में कितना टाइम लगता है, 24 आवर। तो प्रिपरेशन फेज में ही कितने टाइम लग जाता है पता है, 23 आवर्स सिर्फ प्रिपरेशन फेज में लगता है और एक आवर लगता है एक्चुअल डिवीजन में। मतलब एक्चुअल डिवीजन होने में सिर्फ एक घंटा वो एक्चुअली डिवाइड हो रहा है और उस डिवीजन का प्रिपरेशन करने में कितना टाइम लग रहा है, 23 आवर्स, ठीक है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप लोग लास्ट के दो घंटे की एग्जाम देने के लिए पूरे साल भर पढ़ते हो, ठीक है, पूरे साल भर मेहनत करते हो, फिर लास्ट में दो घंटे की एग्जाम देते हो ना, वैसे ही सेल का भी है, ठीक है। वो चौबीस तेईस घंटे तक क्या करेगा, प्रिपरेशन करेगा और फिर क्या करेगा, एक घंटे में एक्चुअल डिवीजन करता है। तो जो प्रिपरेशन फेज है उसे मैंने क्या बोला था, इंटरफेस, ठीक है, और जो एक्चुअल रिडक्शन फेज है उसे मैंने क्या बोला था, एम फेज, ठीक है। तो मैंने आप लोग को इंटरफेस कल लास्ट लेक्चर में सिखा दिया था, ठीक है। कौन कौन से थे, पहला था जीवन फेज और दूसरा था एस फेज और तीसरा था जी टू फेज, सही है। जीवन मतलब क्या, गैप फेज वन, ठीक है। एस फेज मतलब क्या, सिंथेटिक फेज, और जी टू मतलब क्या, गैप फेज टू, ठीक है। जीवन फेज में क्या हो रहा था याद करो, जीवन फेज में प्रोटीन प्रोटीन सिंथेसिस हम लोग को देखने मिल रहा था, सही है, प्रोटीन बन रहे थे उसके अंदर बहुत सारे, फिर उसके अंदर बहुत सारे जो सेल ऑर्गेनेलीज थे वो क्या हो गए थे, डिवाइड हो गए थे, सही बात है, वो क्या हो गए थे, डिवाइड हो गए थे, और जो सेल का साइज है वो भी क्या हो गया था, बढ़ गया था। फिर अगर हम बात करूं एस फेज की, तो एस फेज में क्या हो गया था, आरएनए डीएनए रेप्लिकेशन हुआ था, ठीक है, और साथ ही साथ जो सेंट्रियोल था, ठीक है, सेंट्रियोल था उसका रेप्लिकेशन हुआ था। फिर मैं बात करूं जी टू फेज की, अगर मैं बात करूं जी टू फेज की, तो जी टू फेज में वापस क्या हुआ था, प्रोटीन सिंथेसिस, याद करो, और माइटोकॉन्ड्रिया और जो क्लोरोप्लास्ट होता है, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट, इसका डिवीजन किसमें हुआ था, जी टू फेज में। तो आज के लेक्चर में, इसके लेक्चर में आज हम लोग एम फेज पढ़ने वाले हैं, ठीक है, उसके आगे का जो फेज है उसको हम लोग स्टडी करने वाले हैं। I hope आप लोगों को सब कुछ रिवाइज हो गया होगा। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले एक चीज आपको बताना चाहता हूं कि हमारा जो JR Tutorials का एप्लीकेशन है वो भी हमारे प्ले स्टोर पे आ चुका है, तो आप जाके उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। फ्यूचर में बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें उसके ऊपर आने वाली है, बहुत सारे नोट्स आने वाले हैं, बहुत सारे क्लासेस के ऊपर भी आने वाले हैं, तो उसे भी डाउनलोड करके रख लो, बहुत अच्छी चीज है। उसके बाद अगर आप मेरे से कनेक्ट होना चाहते हैं तो डायरेक्टली आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे आके मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं, कोई डाउट पूछना है आप लोग को तो वही पूछ सकते हैं, कुछ बातें करनी है मुझे अप्रिशिएट करना है तो वो भी आप आके इस इंस्टाग्राम आईडी पे मेरे साथ कर सकते हैं, मेरे साथ बातें कर सकते हैं। इतनी बातें क्लियर है तो आओ हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का lecture lecture that is M phase, ठीक है। एम फेज का मतलब मैंने क्या बोला था, एम फेज दो टाइप के फेज होते हैं, एक था माइटोसिस और एक था मियोसिस, ठीक है। एम फेज में दो चीजें होंगी, एक एक होगा माइटोसिस और एक होगा मियोसिस। माइटोसिस क्या होता है, मियोसिस क्या होता है, मैंने ऑलरेडी आप लोगों को लास्ट लेक्चर में पढ़ाया हुआ था, ठीक है। तो आज हम लोग मेनली पढ़ेंगे माइटोसिस के बारे में, ठीक है। आज हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, मेनली माइटोसिस के बारे में, कि माइटोसिस कैसे होता है, ठीक है, माइटोसिस कैसे होता है। तो क्या होता है माइटोसिस का मतलब, इक्वेशनल डिवीजन बोलते थे माइटोसिस, ठीक है, जिसमें अगर 2n chromosome है तो वो आगे चल के डिवाइड होगा 2n और 2n वाले सेल में ही, ठीक है। एक ऐसा सेल है जिसके पास 2n chromosome है, तो जब वो डिवाइड होगा तो उसके डॉटर सेल्स में भी कितने होंगे, 2n और 2n chromosome होंगे। 2n को मैं क्या कहता हूं, डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म, ठीक है, 2n को मैं क्या कहता हूं, डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म। और जब इसका जो डॉटर होगा, ठीक है, इसका जो डॉटर होगा वो भी क्या होगा, डिप्लॉयड, सही बात है, ठीक है। इसका जो डॉटर होगा वो भी क्या होगा, डिप्लॉयड, ये भी डिप्लॉयड है और ये भी डिप्लॉयड है, सही है। ऐसे डिवीजन को मैंने क्या कहा था, इक्वेशनल डिवीजन, ठीक है। ऐसे डिवीजन को मैंने क्या कहा था, इक्वेशनल डिवीजन। अगर आपने लास्ट वाले लेक्चर देखा है तो आपको याद होगा, सही बात है, ठीक है। इसको मैंने क्या कहा था, इक्वेशनल डिवीजन। क्यों इक्वेशनल डिवीजन है, क्योंकि यहां पर क्रोमोसोम के नंबर कम नहीं होते, ठीक है, क्रोमोसोम के नंबर सेम रहते हैं। जितने क्रोमोसोम के नंबर पेरेंट सेल में होंगे उतने ही क्रोमोसोम के नंबर इसके डॉटर सेल में भी रहते हैं, सही बात है। इसी को मैंने क्या कहा था, माइटोसिस। किसके किसके अंदर होता है माइटोसिस, कौन से कौन से सेल में होता है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो एक था, मैंने नाम दिया था स्टेम सेल, ठीक है। स्टेम सेल्स ऐसे सेल्स होते हैं जो हमारे बॉडी के कोई भी दूसरे सेल्स को और टिश्यूज को फॉर्म कर सकते हैं, ठीक है, उसे मैंने क्या कहा, स्टेम सेल्स, ठीक है। और दूसरे होते हैं सोमैटिक सेल, कौन से सेल, सोमैटिक सेल, ठीक है। तो इन दो टाइप के सेल्स के अंदर माइटोसिस वाली प्रोसेस चलती है, ठीक है। माइटोसिस से हमारा Cell Division होता है। अब ये माइटोसिस क्या होती है, कैसे होती है, वो भी हम लोग को इस लेक्चर में पढ़ना है। तो देखो माइटोसिस आगे चल के वापस दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा मिटा देता हूं क्योंकि मुझे बोर्ड थोड़ा सा क्लियर चाहिए, इसको मैं साइड में कर देता हूं, चलो। तो माइटोसिस जो है वो आगे चल के वापस कितने पार्ट में डिवाइड होती है, दो पार्ट में डिवाइड होती है। सबसे पहले देखो एक सेल है तो एक सेल के अंदर क्या क्या प्रेजेंट है, एक सेल के अंदर एक न्यूक्लियस प्रेजेंट है और बहुत सारे सेल ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट होंगे। तो याद करो सेल ऑर्गेनेलीज को हमने ऑलरेडी पिछले वाले जो एस फेज थे, जी वन फेज थे, जी टू फेज थे, उसके अंदर डिवाइड करके रखा था, ठीक है। तो अब मुझे ऑर्गेनेलीज डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। अब मुझे क्या डिवाइड करना पड़ेगा, मुझे डिवाइड करना पड़ेगा न्यूक्लियस, ठीक है। मुझे क्या डिवाइड करना पड़ेगा, न्यूक्लियस। तो सबसे पहले किसकी डिवीजन चलेगी, न्यूक्लियस की डिवीजन चलेगी, ठीक है। न्यूक्लियस के अंदर क्या है, क्रोमोसोम, लेकिन इस टाइम पे नॉर्मल क्रोमोसोम नहीं है, ठीक है। इस यहां पे नॉर्मल क्रोमोसोम नहीं है, यहां पे कौन सा क्रोमोसोम है, सिस्टर क्रोमैटिड वाला क्रोमोसोम है। सिस्टर क्रोमैटिड क्या था, एक क्रोमोसोम है, ठीक है, उसके ऊपर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम लगा हुआ है। इस दोनों स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, सिस्टर क्रोमैटिड। ये कहां पे बना था, एस फेस में बना था, ठीक है। मैंने आप लोगों को लास्ट लेक्चर बताया था ना, ये कहां पे फॉर्म हुआ था, एस वाले फेस में फॉर्म हुआ था। तो इस ऐसे क्रोमोसोम्स किसके अंदर प्रेजेंट है, इस न्यूक्लियर के न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट है, सही बात है, ठीक है। तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, इस न्यूक्लियस को डिवाइड करना पड़ेगा। और जब न्यूक्लियस डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, जब एक सेल के अंदर दो न्यूक्लियस हो जाएंगे, फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, इस सेल को आपस में डिवाइड कर सकते हैं, सही बात है। क्योंकि हम लोग ऐसा डिवीजन नहीं कर रहे हैं ना कि एक को न्यूक्लियस दे दो एक को बिना न्यूक्लियस का रख दो, नहीं, हम लोग को दोनों को दोनों को न्यूक्लियस देना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, न्यूक्लियर डिवीजन करेंगे, फिर हम लोग साइटोप्लाज्म को डिवाइड करेंगे। तो न्यूक्लियस डिवीजन को हम लोग कहते हैं कार्योकाइनेसिस, कार्योकाइनेसिस, ठीक है। कार्यो का मतलब होता है न्यूक्लियस और काइनेसिस का मतलब होता है डिवीजन, ठीक है। यहां आप ऐसा लिख सकते हो, ये एक, एक पॉइंट बन जाएगा आपके एग्जाम में कि काइनेसिस का मतलब क्या बोला मैंने, डिवीजन, और कार्यो का मतलब क्या होता है, न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस के डिवीजन को हम लोग क्या कहते हैं, कार्योकाइनेसिस। इतना इतनी बातें क्लियर है। फिर जैसे ही न्यूक्लियस का डिवीजन हो जाएगा, नेक्स्ट किसका डिवीजन करना है अपने को, साइटोप्लाज्म का। क्यों? क्योंकि बाकी जितने भी सेल ऑर्गेनेलीज है वो पहले से डिवाइड करके रखे हम लोग ने, तो बचा क्या, सेल ऑर्गेनेलीज, ठीक है, सॉरी बचा क्या, साइटोप्लाज्म। तो साइटोप्लाज्म को अगर मैं अलग कर दूंगा तो दो अलग अलग सेल फॉर्म हो जाएंगे। तो दूसरा कौन सा डिवीजन है, साइटोप्लाज्म की डिवीजन का, उसे क्या कहते हैं हम लोग, साइटोकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस, ठीक है। काइनेसिस का मैंने अभी आप लोग को यहाँ पे मतलब बताया था, काइनेसिस मतलब क्या, डिवीजन, ठीक है, और साइटो मतलब क्या, साइटोप्लाज्म। तो साइटोप्लाज्म के डिवीजन को मैंने क्या कहा, साइटोकाइनेसिस, ठीक है। तो क्या बोला मैंने, वापस देख लो, माइटोसिस दो पार्ट में डिवाइड होगी, एक न्यूक्लियर डिवीजन, न्यूक्लियर डिवीजन को मैं क्या कहूंगा, कार्योकाइनेसिस, और एक होगा साइटोप्लाज्म डिवीजन जिसको मैं क्या कहूंगा, साइटोकाइनेसिस। अब एक और बात है कि ये जो कार्योकाइनेसिस है ना, ठीक है, ये जो कार्योकाइनेसिस है ये फर्दर चार पार्ट में डिवाइड होती है, ठीक है। ये कार्योकाइनेसिस के टोटल कितने स्टेप्स हैं, चार स्टेप्स है। इतने ये चीजें आपको याद रखनी ही पड़ेंगी, क्या कर सकते हैं, दिया आपके बुक में तो पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। सो कार्योकाइनेसिस के कितने स्टेप्स है आगे चल के, चार स्टेप्स है। जो सबसे पहला वाला स्टेप है that is prophase, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूं मैं ऐसे करके, जो सबसे पहला वाला स्टेप्स है that is prophase, ठीक है। ये कौन सा फेस है, प्रोफेस। प्रो मतलब क्या, प्रिमिटिव, ठीक है, प्रो मतलब क्या होता है, प्रिमिटिव। तो जो सबसे पहले पहले जो फेस चल रहा है उसे मैं क्या कहूंगा, प्रोफेस कहूंगा। नाउ दूसरा आता है मेटाफेस, दूसरा फेस कौन सा आता है, मेटाफेस, ठीक है। तो पहले प्रोफेस, दूसरा क्या आएगा, मेटाफेस, फिर थर्ड आएगा anaphase, and the fourth that is telophase, ठीक है। तो ये चार फेसेस आपको याद रखना है इसी ऑर्डर में, ठीक है। चार फेसेस आपको याद रखना है इस सेम ऑर्डर में, कौन कौन सा, प्रोफेस, मेटाफेस, एनाफेस और टेलोफेस, ठीक है। ये चार के चार फेसेस आपको याद रखने हैं, और ये चार के साथ चार फेसेस किसके अंदर आते हैं, ये आते हैं कार्योकाइनेसिस के अंदर, ठीक है। तो कार्योकाइनेसिस आगे चल के चार स्टेप्स में डिवाइड हो चुका है। The first is prophase, then metaphase, then anaphase, then telophase. तो आओ हम लोग सबको एक एक करके पढ़ेंगे, क्या होता है प्रोफेस, क्या होता है मेटाफेस, क्या होता है एनाफेस और टेलोफेस। इतनी बात समझा, ठीक है। माइटोसिस क्या होता है वो समझा। इसके बाद जो साइटोकाइनेसिस है, ठीक है, साइटोकाइनेसिस के अंदर और कोई डिवीजन नहीं, अच्छी बात है आप लोग के लिए कि साइटोकाइनेसिस में और आगे कोई डिवीजन नहीं है, ये साइटोप्लाज्म इजीली डिवाइड हो जाता है अपना, ठीक है। तो आ जाओ पढ़ते हैं सबसे पहले हम लोग प्रोफेस को, ठीक है। प्रोफेस को हम लोग सबसे पहले पढ़ते हैं। तो प्रोफेस भी दो पार्ट में डिवाइडेड है, ठीक है। एक होता है अर्ली प्रोफेस और एक होता है लेट प्रोफेस, ठीक है। एक है अर्ली प्रोफेस और एक, एक होता है लेट प्रोफेस। क्या क्या होता है मैं आपको बताता हूं। तो देखो सबसे पहले जब आपको डिवीजन करना है, ठीक है, जब आपको डिवीजन करना है तो आपको क्रोमो, अभी मैं क्या कर रहा हूं, न्यूक्लियस का डिवीजन कर रहा हूं, तो सबसे पहले न्यूक्लियस के जो क्रोमोसोम्स है उससे मुझे क्या करना पड़ेगा, कंडेंस करना पड़ेगा, क्योंकि नॉर्मली जो न्यूक्लियस होता है ना वो थ्रेड लाइक ऑर्गन प्रेजेंट होता है, कुछ ऐसा ऐसा प्रेजेंट होता है, ठीक है, सिस्टर क्रोमेटिड के साथ कुछ ऐसे ऐसे प्रेजेंट होते हैं। तो मुझे कैसा स्ट्रक्चर चाहिए, मुझे ऐसा कंडेंस स्ट्रक्चर चाहिए, ठीक है, मुझे कैसा स्ट्रक्चर चाहिए, ऐसा कंडेंस स्ट्रक्चर चाहिए Cell Division करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये मेरा न्यूक्लियस और न्यूक्लियस के अंदर ये ऐसे इधर उधर फैले हुए मेरे क्रोमोसोम, सिस्टर क्रोमेटिड, ठीक है, जिसको मैं सिस्टर क्रोमेटिड भी बोल सकता हूं। सो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, इस न्यूक्लियस के अंदर कंडेंसेशन करना पड़ेगा। तो प्रोफेस में क्या चालू होता है, condensation of thread like sister chromatid start, ठीक है। सबसे पहले क्या होगा, प्रोफेस के अंदर कंडेंसेशन चालू होगा। किसका कंडेंसेशन चालू होगा, थ्रेड लाइक सिस्टर क्रोमेटिड, ठीक है, थ्रेड लाइक सिस्टर क्रोमेटिड। जो सिस्टर क्रोमेटिड स्ट्रक्चर है वो थ्रेड लाइक, ऐसे धागे धागे जैसा स्ट्रक्चर रहता है, यहां वहां पड़ा रहता है क्रोमोसोम के अंदर, वो एक मैनर में अरेंज नहीं होता, ठीक है। तो इनका कंडेंसेशन यहां पे स्टार्ट होता है, ठीक है, इनका कंडेंसेशन यहां पे क्या होता है, स्टार्ट होता है, and they starts to appear, ठीक है। नॉर्मली क्रोमोसोम हम लोग को नहीं दिखेंगे, ठीक है, नॉर्मली क्रोमोसोम सेल के अंदर नहीं दिखते। साइंटिस्ट साइंटिस्टों को भी क्रोमोसोम्स को देखने के लिए ना Cell Division करना पड़ता है। हमेशा सिर्फ और सिर्फ ये याद रखना कि क्रोमोसोम सिर्फ और सिर्फ Cell Division के टाइम पे ही दिखते हैं, ठीक है, Cell Division के टाइम पे ही विजिबल होते हैं। तो जैसे ही वो कंडेंसेशन कंडेंस होना स्टार्ट होंगे, दे स्टार्ट्स टू अपीयर, ठीक है, ये कैसे दिखने लगते हैं। ये जो पहला वाला स्टेप है, ठीक है, ये है अर्ली प्रोफेस का, ठीक है, ये कौन सा स्टेप है, अर्ली प्रोफेस का। तो पहले पहले क्या हो रहा है, इस सेल के अंदर, ठीक है, इस सेल के अंदर जो ये क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम क्या हो रहे हैं, कंडेंस होना स्टार्ट हो रहे हैं, एंड धीरे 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 वो क्या हो लगे, क्या हो रहे हैं, अपीयर होना स्टार्ट हो रहे हैं। इतनी बातें क्लियर है। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, नेक्स्ट न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर, ठीक है, जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो क्या होने लगेगी, धीरे धीरे डिसअपियर होना स्टार्ट होने लगेगी। देखो यहाँ पे कुछ ऐसा सा दिखने लगेगा, कुछ ऐसा सा डिसअपियर होना दिखने लगेगा, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होने लगेगी, धीरे धीरे गायब होने लगेगी। ये किसमें होता है, ये जो सेकंड स्टेप है, ग्रे कलर नहीं दिख रहा होगा ना आप लोग को, तो ये जो सेकंड स्टेप है ये होता है लेट प्रोफेस में, ठीक है। ये सेकंड स्टेप किसमें होता है, लेट प्रोफेस में। लेट प्रोफेस में क्या हो रहा है कि ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो धीरे धीरे क्या हो रही है, डिसअपियर होना स्टार्ट हो रही है। और तो और आप लोग को याद होगा एस फेस में एक सेल ऑर्गेनेलीज डिवाइड हुआ था जिसको मैंने सेंट्रियोल कहा था, ठीक है, याद है, सेंट्रियोल कहा था। कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बनाया था मैंने कि ऐसा गोला सा रहता है, यहाँ पे कुछ ऐसे बैग्स रखे रहते हैं, बैग जैसे ऑर्गन रखे रहते हैं ना, तो वो भी क्या हुआ था, डुप्लीकेट हुआ था एस फेस में, ठीक है। इस फेस यहाँ पे क्या होगा, प्रोफेस में क्या होगा कि ये जो सेंट्रियोल है, ठीक है, दो सेंट्रियोल है, यहाँ पे एक सेंट्रियोल है, यहाँ पे एक सेंट्रियोल है, तो अब ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में मूव होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब ये दोनों क्या हो जाएंगे, अपोजिट डायरेक्शन में जाना स्टार्ट हो जाएंगे, मतलब एक इस साइड इस डायरेक्शन में जाएगा और एक इस डायरेक्शन में जाएगा, समझ रहे हो, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जाना स्टार्ट हो जाएंगे। तो इतनी बातें होती है किसके अंदर, प्रोफेस के अंदर। क्या क्या हुआ वापस देखो, सबसे पहले क्या हुआ, कंडेंसेशन स्टार्ट हुआ किसका, थ्रेड लाइक सिस्टर क्रोमेटिड का। अभी हम लोग इसको क्रोमोसोम नहीं बोल सकते, क्रोमोसोम क्यों नहीं बोल सकते, क्योंकि ये अलग अलग नहीं प्रेजेंट है, ये साथ में प्रेजेंट है, ठीक है, सेम सेंट्रोसोम से, ठीक है, same centromere, centromere sorry same centromere से ये लोग अटैच है, ठीक है, इसलिए हम लोग इसको क्या कहते हैं, सिस्टर क्रोमेटिड। तो ये सिस्टर क्रोमेटिड अब क्या हो रहे हैं, धीरे धीरे कंडेंस होना स्टार्ट हो रहे हैं and they starts to they starts to appear, मतलब वो दिखने लगते हैं। फिर मैं क्या बात कर रहा हूं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की, so nuclear membrane starts to disappear, ठीक है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होने लगती है, धीरे धीरे गायब होने लगती है। फिर नेक्स्ट किसकी बारी आती है, सेंट्रियोल की। सेंट्रियोल क्या होने लगते हैं, अपोजिट पोल में मूव करने लगते हैं। सिर्फ इतना ही होता है, ठीक है, इतनी चीजें किसके अंदर होती है, प्रोफेस के अंदर होती है। समझ में आया प्रोफेस, एकदम सिंपल है, कोई दिक्कत की बात नहीं, कुछ नहीं। चलो आ जाओ, नेक्स्ट फेज कौन सा है, मेटाफेज, ठीक है, नेक्स्ट फेज कौन सा है, मेटाफेज। जैसे मैंने बताया ना, सबसे पहले प्रोफेस आएगा, फिर मेटा, फिर एना, फिर टीलोफेज, ठीक है। तो नेक्स्ट फेज क्या है, मेटाफेज। अब मेटाफेज में क्या होता है, जो चीजें प्रोफेस में स्टार्ट हुई थी, ठीक है, जो जो प्रोसेस प्रोफेस में स्टार्ट हुआ था वो सारी चीजें कंप्लीट हो जाती है मेटाफेज के अंदर। क्या क्या स्टार्ट हुआ था बताओ प्रोफेस के अंदर, याद करो, अभी पढ़ा है ना, क्या क्या होता है, जो हमारा क्रोमोसोम्स होते हैं वो उसका कंडेंसेशन स्टार्ट होता है, तो यहां पे इसका कंडेंसेशन कंप्लीट हो जाता है, ठीक है, मेटाफेज के अंदर इसका कंडेंसेशन कंप्लीट हो जाता है। फिर अगर मैं बात करूं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर होना स्टार्ट हुई थी प्रोफेस में, याद है, ठीक है, इसके अंदर कंप्लीटली डिसअपियर हो जाती है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है, इसके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कंप्लीटली क्या हो जाती है, डिसअपियर हो जाती है। तो देखो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, कंप्लीशन ऑफ द प्रोफेस, ठीक है, प्रोफेस का क्या होता है यहाँ पे कंप्लीशन, मतलब जो जो चीजें प्रोफेस में स्टार्ट हुई थी, जो जो एक्टिविटी स्टार्ट हुई थी प्रोफेस में, वो यहाँ पे क्या होने लगी, कंप्लीट होने लगी। क्या क्या स्टार्ट हुआ था, कंडेंसेशन स्टार्ट हुआ था, ठीक है, कंडेंस होना स्टार्ट हुआ था, तो किसका कंडेंसेशन स्टार्ट हुआ था, सिस्टर क्रोमेटिड का स्टार्ट हुआ था, तो अब ये इसमें क्या हो गया, कंप्लीट हो गए, ठीक है। फिर डिसअपियरिंग स्टार्ट हुआ था, कौन डिसअपियर हो रहा था, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, तो यहां पे पूरी तरह से क्या हो जाती है, वो डिसअपियर हो जाती है। एक पॉइंट और याद कर लेना, ठीक है, एक पॉइंट और ऐड कर लेना यहाँ पे बीच में कि हमारा जो सेंट्रियोल था, ठीक है, तो सेंट्रियोल था जो अपोजिट डायरेक्शन में मूव हो रहा था, ठीक है, जो अपोजिट डायरेक्शन में क्या हो रहा था, मूव हो रहा था, इसमें अपोजिट डायरेक्शन में वो पहुंच जाता है। अभी डायग्राम बना के दिखाऊंगा मैं आप लोग को। तो वो अपोजिट डायरेक्शन में क्या हो जाता है, पहुंच जाता है और वहां से कुछ फाइबर्स रिलीज करने लगता है, ठीक है, क्या करने लगता है, कुछ फाइबर रिलीज करने लगता है, बताऊंगा अभी मैं आप लोग को, ठीक है, उसको हम लोग स्पिंडल फाइबर बोलते हैं। तो इसके बाद क्या हो रहा है, जितने भी, ठीक है, जितने भी क्रोमोसोम्स थे वो सारे के सारे इक्विटोरियल प्लेन पे अरेंज हो जाते हैं, ठीक है, जितने भी क्रोमोसोम्स थे वो सारे के सारे एक इक्विटोरियल प्लेन पे अरेंज हो जाते हैं। कैसे दिखते हैं मैं अभी आप लोगों को बताता हूं। फिर नेक्स्ट क्या है, सेंट्रियोल, जो मैंने अभी आप लोगों को दिखाया, सेंट्रियोल क्या करने लगते हैं, स्पिंडल फाइबर छोड़ने लगते हैं। किस पे अटैच हो जाता है स्पिंडल फाइबर, काइनेटोकोर पे। अब काइनेटोकोर क्या है समझो, देखो आ जाओ डायग्राम में समझो क्या होता है। सबसे पहले मैंने क्या बोला कि जो जो चीजें स्टार्ट हुई थी वो कंप्लीट हो जाएगी, मतलब इसके अंदर मुझे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन देखने नहीं मिलेगा, और जो क्रोमोसोम है वो कुछ ऐसा देखने मिलेगा, क्योंकि ये पूरी तरह से क्या हो चुका है, कंडेंस हो चुका है। इसका कंडेंसेशन पहले स्टार्ट हुआ था, अब यहाँ पे क्या हो गया, कंप्लीटली कंडेंस हो गया। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक क्रोमोसोम मैंने बनाया, ठीक है, और यहाँ पे एक दूसरा क्रोमोसोम। टोटल कितने क्रोमोसोम होंगे? टोटल 46 क्रोमोसोम होंगे, लेकिन यहाँ पे 46 क्रोमोसोम बनाना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो मैं सिर्फ कितना बना रहा हूँ, दो ही क्रोमोसोम बना रहा हूँ, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पे क्या हुआ था, ये जो सेंट्रो सेंट्रियोल थे ये अपोजिट डायरेक्शन में जाना स्टार्ट हुए थे, तो अब ये अपोजिट अपोजिट डायरेक्शन में पहुंच गए, मतलब यहाँ पे एक सेंट्रियोल पहुंच गया और एक सेंट्रियोल यहाँ पे पहुंच गया, सही बात है, ठीक है। एक सेंट्रियोल यहां पहुंच गया, एक सेंट्रियोल यहां पे पहुंच गया, और ये सारे के सारे एक इक्वेटोरियल प्लेन पे अरेंज हो गए। देखो ये सारे के सारे कैसे हो गए, एक इक्वेटोरियल प्लेन पे अरेंज हो गए। यहीं पे यही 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 लिखा हूं मैं यहाँ पे, देखो ये सारे के सारे क्या हो गए, इक्वेटोरियल प्लेन पे अरेंज हो जाते हैं। इतनी बातें क्लियर है। अब ये क्या करते हैं, कुछ फाइबर रिलीज करते हैं, ठीक है। अब ये क्या करते हैं, कुछ फाइबर रिलीज करते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक और बनाता हूं मैं, इस डायग्राम को थोड़ा चेंज करते हैं, इस डायग्राम को थोड़ा चेंज करते हैं, और मुझे कुछ बनाना है यहाँ पे, ठीक है, सीधा बनाते हैं इस डायग्राम को, ठीक है, ऐसे बनाते हैं इस डायग्राम को, ज्यादा अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। तो मैंने क्या बोला कि ये जो सेंट्रियोल थे ये क्या कर रहे हैं, कुछ स्पिंडल फाइबर फेंक रहे हैं, ठीक है, कुछ स्पिंडल फाइबर फेंक रहे हैं, और वो स्पिंडल फाइबर यहां से निकलता है, ठीक है, ये स्पिंडल फाइबर यहां से निकलता है और यहां पे जाके अटैच हो जाता है। अब आप लोग को पता है कि इस पोजीशन पे क्या है, इस पोजीशन पे है सेंट्रोमियर, ठीक है। सेंट्रोमियर क्या होता है, ये ये बीच वाला पार्ट क्या होता है, सेंट्रोमियर। लेकिन ध्यान से सुनो, लेकिन ये जो स्पिंडल फाइबर है ये सेंट्रोमियर पे अटैच नहीं होता, ठीक है, ये सेंट्रोमियर पे अटैच नहीं होता, बल्कि यहां पे, ठीक है, साइड में, ठीक है, इस क्रोमोसोम के साइड में, इस साइड में और इस साइड में एक केमिकल लगा हुआ होता है, ठीक है, क्रोमोसोम के, सॉरी सिस्टर क्रोमेटिड के इस साइड में एक केमिकल लगा हुआ होता है और इस साइड में एक केमिकल लगा हुआ होता है। इस केमिकल को हम लोग कहते हैं काइनेटोकोर, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, काइनेटोकोर। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने, ठीक है। तो जो स्पिंडल फाइबर है, सो फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक काइनेटोकोर लगा होगा, यहाँ पे काइनेटोकोर लगा होगा, सेम यहाँ पे काइनेटोकोर है और यहाँ पे काइनेटोकोर है, सही है। तो जो स्पिंडल फाइबर है वो किस पे अटैच हो जाएगा, काइनेटोकोर पे अटैच अटैच हो जाएगा। हमेशा याद रखना, ठीक है, एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करेगा कि जो स्पिंडल फाइबर है वो जाके कहां पे अटैच हो जाता है, ठीक है। तो आप लोग को ऑप्शन दे देगा यहाँ पे सेंट्रोमियर का, लेकिन सेंट्रोमियर पे कभी भी वो अटैच नहीं होता, वो किस पे जाके अटैच हो जाएगा, इस काइनेटोकोर पे, यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो इतनी सारी चीजें हो जाती हैं किसके अंदर, मेटाफेस में। क्या क्या हुआ, जो प्रोफेस था उसका कंप्लीशन हुआ, ठीक है, प्रोफेस जो भी हो रहा था उसका कंप्लीशन हुआ, मतलब पूरी तरह से कंडेंस हो गए, और जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो क्या हो गई, वापस पूरी पूरी तरह से डिसअपियर हो गई। साथ ही साथ ये जितने भी क्रोमोसोम्स थे, यहाँ पे मैंने दो ही बनाया ना, टोटल कितने होते हैं 46, ऐसे ही 46 क्रोमोसोम और होंगे, ठीक है, 46 सिस्टर क्रोमेटिड और होंगे, और वो एक इक्वेटोरियल प्लेन पे दिख रहा है, ये एक इक्वेटोरियल प्लेन है, एक इक्वल प्लेन पे सारे के सारे क्या हो जाएंगे, अरेंज हो जाएंगे। और मैं बनाना चाहूं तो यहाँ पे और ऐसे बनेंगे, ठीक है, और यहाँ पे काइनेटोकोर, और ये इसको कनेक्ट हो जाएगा, ये इसको कनेक्ट हो जाएगा, समझ में आ रही बात। फिर मैंने क्या बोला कि ये जो सेंट्रियोल है ये क्या है?
सेंट्रियोल, ठीक है। ये क्या फेंकने लगेगा, एक फाइबर फेंकने लगेगा, ठीक है। इस फाइबर को हम लोग क्या कहते हैं, स्पिंडल फाइबर, ठीक है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, स्पिंडल फाइबर। और ये स्पिंडल फाइबर जाके अटैच हो जाएगा इस सिस्टर क्रोमेटिड के काइनेटोकोर पे, ठीक है। किस पे अटैच हो जाएगा, सिस्टर क्रोमेटिड के काइनेटोकोर पे। कभी भी ये सेंट्रोसोम पे, सेंट्रोमियर पे अटैच नहीं होगा। समझा इतना? ये होता है इतना मेटाफेज में, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, टिलो एनाफेज, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या है, anaphase. Anaphase is the most important phase, ठीक है, it is most important phase. ऐसा क्यों है? क्योंकि इसके अंदर जो जो हमारे ये थे ना फाइबर्स, ठीक है, ये जो स्पिंडल फाइबर्स थे ये अटैच हुए थे ना इसके ऊपर। अब ये स्पिंडल फाइबर्स क्या करेंगे, इसको अपनी तरफ खींचना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इसको क्या करेंगे, जो हमारे सिस्टर क्रोमेटिड है उसको अपनी तरफ क्या करेंगे, खींचना चालू करेंगे, पुल करना चालू करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, ये अपनी तरफ पुल करेगा, ये वाला जो सेंट्रो सेंट्रो सेंट्रियोल है, सॉरी यहाँ पे जो सेंट्रियोल है और यहाँ पे जो सेंट्रियोल है, तो ये क्या करेगा, इसको अपनी तरफ पुश पुश करेगा और ये क्या करेगा, इसको अपनी तरफ पुश करेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे, दोनों खींचना चालू हो जाएंगे, जिसके वजह से ये बीच में से स्प्लिट हो जाते हैं, ठीक है। ये जो सेंटर सिस्टर क्रोमेटिड है ये बीच में से क्या हो जाते हैं, स्प्लिट हो जाते हैं। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं? देखो यहाँ पे बना के दिखाता हूं, ठीक है। देखो ये सेंट्रियोल, यहाँ पे ये सेंट्रियोल, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था, सिस्टर क्रोमेटिड था बीच में, तो एक सिस्टर क्रोमेटिड यहाँ पे, एक सिस्टर क्रोमेटिड यहाँ पे, सही है, दो सिस्टर क्रोमेटिड मैंने बना दिए, ठीक है। यहाँ पे क्या निकला था, स्पिंडल फाइबर, जो कि यहाँ पे काइनेटोकोर पे अटैच था। अब ये स्पिंडल फाइबर क्या होंगे, खींचना शुरू करेंगे इस सिस्टर क्रोमेटिड को। तो जैसे ये खींचेंगे ना, ये सिस्टर क्रोमेटिड बीच में से टूट जाएगा, ठीक है, बीच में से क्या हो जाएगा, स्प्लिट हो जाएगा। तो कैसा स्ट्रक्चर फॉर्म होगा, देखो यहाँ पे बना के दिखाता हूं आप लोग को। यहाँ पे कुछ ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाएगा, ये इस पे अटैच हो गया, ये इस पे अटैच हो गया, ठीक है, और एक स्ट्रक्चर यहाँ पे, ये इस पे अटैच हो गया और ये इस पे अटैच हो गया, दिख रहा है। मतलब ये इसको अपनी तरफ खींचने लगेगा और अपनी तरफ खींचने लगेगा। यहाँ पे क्या हो जाएंगे, दो अलग अलग क्रोमोसोम फॉर्म हो जाएंगे। अब इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्रोमोसोम बोल सकते हैं, ठीक है। अब इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोल सकते हैं, क्रोमोसोम, क्योंकि इसके पास सिर्फ कितने आर्म्स है, अब दो आर्म्स है। पहले कितने आर्म्स थी, चार आर्म्स थे, उसको मैं सिस्टर क्रोमेटिड बोल रहा था। अब इसको मैं क्या कहूंगा, क्रोमोसोम। और मैंने आपको बताया था कि क्रोमोसोम की नंबर, ठीक है, क्रोमोसोम के नंबर किस पे डिपेंड होते हैं, क्रोमोसोम के नंबर उसके सेंट्रोमियर पे डिपेंड होते हैं। मतलब जितने नंबर ऑफ सेंट्रोमियर उतने नंबर ऑफ क्या होंगे, क्रोमोसोम। तो यहां पे मैंने जब सिस्टर क्रोमेटिड बताया बनाया था तो सेंट्रो सेंट्रो सेंट्रोमियर सॉरी सेंट्रोमियर वो उसका नंबर नहीं इंक्रीज हुआ था, ठीक है, उसका नंबर इंक्रीज नहीं होता, इसलिए मैंने क्या बोला था कि सेंट्रोसोम क्रोमोसोम जो है वो सेम है, ठीक है, क्रोमोसोम के नंबर क्या है वो सेम है। लेकिन इस पोजीशन पे देखो, ठीक है, सेल में इस पोजीशन पे देखो, यहाँ पे दो अलग अलग क्रोमोसोम है, मतलब इसका सेंट्रोसोम भी अलग होगा, इसका सेंट्रोसोम भी अलग होगा, इसका सेंट्रोसोम भी अलग होगा और इसका सेंट्रोसोम भी अलग होगा। मतलब इस कंडीशन पे टोटल 96 क्रोमोसोम होते हैं। कितने?
96 क्रोमोसोम होते हैं एक सेल में। कौन से फेज में होता है ये? एनाफेज में होता है। दिख रहा है आप लोग को 96 क्रोमोसोम कैसे? यहाँ पे 46, यहाँ पे 46, समझ में आई बात? ठीक है, 96 हो गया, ऐड करके देखो 46 46 चेंज होगा नंबर, तो इतने क्रोमोसोम, ठीक है, शायद 92 होगा, सॉरी कोई बात नहीं, कितने क्रोमोसोम हो जाएंगे? 92। इतनी बातें क्लियर है? ठीक है, इतनी बातें क्लियर है, समझ में आया बात? ठीक है, तो इतने क्रोमोसोम यहाँ पे दिखते हैं एनाफेज के अंदर, ठीक है, इतने इतने क्रोमोसोम एनाफेज में सिर्फ इसी फेज में होते हैं। अब जैसे ही ये खुद को खींचेगा, ठीक है, ये खुद को खींचेगा तो साइंटिस्टों क्या बोल साइंटिस्ट क्या बोलते हैं पता है कि ये एक बंच ऑफ बनाना की तरह दिखता है, ठीक है। बनाना का बंच कैसा होता है देखो, कुछ ऐसा सा होता है और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे बनाना लगे होते हैं, ठीक है, ऐसे बनाना लगे होते हैं, सही है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा दिखता है। अब साइंटिस्टों को पता नहीं क्यों ऐसा दिखा, लेकिन यहाँ पे आपके बुक में लिखा हुआ है तो आपको भी आ, लिखना है और याद रखना है, ठीक है। It appear like bunch of banana, ठीक है, बनाना की तरह वो दिखता है। तो क्या क्या लिखा है मैंने यहाँ पे एक बार वापस देख लो। Sister chromatid split into two chromosomes and pulled opposite direction, ठीक है। सिस्टर क्रोमेटिड क्या है, उसको क्या किया, वो क्या करेंगे, एक दूसरे को पुल करेंगे, ठीक है। सिस्टर क्रोमेटिड क्या करेंगे, इन दोनों को पुल करेंगे और ये स्प्लिट हो जाएगा बीच में से, बताया ना मैंने आप लोग को। जैसे ये पुल करेंगे अपने जो फाइबर से, वो जैसे पुल करना स्टार्ट करेंगे, जो सिस्टर क्रोमेटिड है वो स्प्लिट हो जाएंगे और अलग अलग क्रोमोसोम्स हो जाएंगे, ठीक है। अलग अलग क्रोमोसोम मतलब अलग अलग सेंट्रोसोम, और अलग अलग सेंट्रोसोम मतलब कितने क्रोमोसोम हो गए टोटल, 92 क्रोमोसोम्स हो गए एनाफेज के अंदर, ठीक है, समझ में आई बात, ठीक है। अब ये जैसे ही अलग हुए, ये क्या करेंगे, इसको अपनी तरफ खींचेंगे, ये इसको अपनी तरफ खींचेगा, ये इसको अपनी तरफ खींचेगा, ये इसको अपनी तरफ खींचेगा। तो ये कैसा दिखता है उस टाइम पे, ये एक बंच ऑफ बनाना की तरह दिखता है, मतलब ये इसके आर्म्स ऐसे घूम रही है और ये ऐसे खींचा जा रहा है, मतलब समझो यहाँ पे ऐसे अटैच है और ये इसकी आर्म्स है, तो ये ऐसे ऐसे खींचा जा रहा है सेंट्रो सेंट्रोमियर के पास, समझ में आई बात, ठीक है। It reach to the opposite pole, ठीक है, ये दोनों क्या हो जाएंगे, अपोजिट पोल पे रीच हो जाएंगे, अलग अलग पोजीशन पे क्या हो जाएंगे, मतलब ये वाला यहां पहुंच जाएगा, ठीक है, एनाफेज के अंदर बना दूं तो मिटा के, तो यहां पे दो क्रोमोसोम पहुंच गया और यहाँ पे दो क्रोमोसोम पहुंच गया, ठीक है, यहाँ पे दो क्रोमोसोम पहुंच गया और यहाँ पे दो क्रोमोसोम पहुंच गया, समझ में आई बात, ठीक है। ये इतनी चीजें होती हैं एनाफेज के अंदर, इतनी चीजें किसके अंदर होती है, एनाफेज के अंदर। नेक्स्ट स्टेप कौन सा है, नेक्स्ट फेज कौन सा है, नेक्स्ट is a telophase, ठीक है, next is a telophase and telophase is directly opposite, ठीक है, ये पूरा का पूरा क्या है, अपोजिट है प्रोफेज के, ठीक है, ये पूरा का पूरा क्या है, अपोजिट है प्रोफेज के। जो जो चीजें प्रोफेज में हुई थी उसका अपोजिट होगा किसके अंदर, किस टीलोफेज के अंदर, ठीक है, उसका अपोजिट किसके अंदर होगा, टीलोफेज के अंदर। तो आप देखो क्या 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 है अभी तक, ये मेरा एक सेंट्रियोल है और यहाँ पे एक क्रोमोसोम, यहाँ पे एक क्रोमोसोम, ठीक है, वैसे टोटल 46 क्रोमोसोम ऊपर है और यहाँ पे एक सेंट्रियोल है, यहाँ पे एक क्रोमोसोम और यहाँ पे एक क्रोमोसोम, यही मिला मुझे।
एनाफेज के बाद, ठीक है, एनाफेज के बाद मुझे यही मिला ना। तो अब क्या होगा टेलोफेज में, डायरेक्टली अपोजिट होगा ये प्रोफेज के, it is purely opposite to prophase. इसलिए मैंने यहाँ पे कुछ लिखा नहीं है क्योंकि आप वही चीजें वापस रिपीट करके मतलब नहीं है ना। तो देखो क्या हुआ था प्रोफेज में, जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन थी वो डिसअपियर हो रही थी, ठीक है। तो अब यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होगी, रीअपियर होगी, ठीक है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होगी, रीअपियर होगी। तो वापस इसके ऊपर भी एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन लग जाएगी और इसके ऊपर भी क्या लग जाएगी, एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन लग जाएगी, ठीक है। साथ ही साथ प्रोफेज में क्या हुआ था, प्रोफेज के अंदर जो क्रोमोसोम्स थे वो कंडेंस होना चालू हुए थे, ठीक है, कंडेंस होना चालू हुए थे। तो ये यहां पे क्या होंगे, दे स्टार्ट टू डीकंडेंस, ठीक है, वो कैसे होने लगेंगे, डीकंडेंस होना स्टार्ट हो जाएंगे। मतलब अब ऐसे क्रोमोसोम नहीं दिखेंगे, अब हम लोग को वापस वो थ्रेड लाइक क्रोमोसोम हम लोग को दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। समझ में आ रही बात, ठीक है। तो ऐसे क्रोमोसोम्स अब नहीं दिखेंगे, कुछ ऐसे थ्रेड लाइक क्रोमोसोम्स हम लोग को दिखना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। और कुछ टाइम बाद क्या होता है, क्रोमोसोम दिखना ही बंद हो जाते हैं। तो क्रोमोसोम सिर्फ और सिर्फ सेल डिवीजन के प्रोसेस के टाइम ही दिखते हैं, नॉर्मली हम लोग क्रोमोसोम सेल्स के अंदर दिखते नहीं है। समझ में आया इतना, ठीक है, एकदम इजी था, कुछ डिफिकल्ट लगा क्या, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं था। अब हम लोग हम लोग ने क्या किया, प्रॉपरली न्यूक्लियस को डिवाइड कर दिया। अब हमारा दो न्यूक्लियस बन गया, दिख रहा है यहाँ पे, it is one nucleus, it is one nucleus, दिख रहा है यहाँ पे एक सेल के अंदर दो न्यूक्लियस बन गया। यहाँ पे हमारा जो कार्योकाइनेसिस है वो क्या हो गया, खत्म, ठीक है। कार्योकाइनेसिस का मतलब क्या था, न्यूक्लियर डिवीजन, तो हम लोग ने न्यूक्लियर डिवीजन कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट हमारा स्टेप क्या है, नेक्स्ट हमको करना है साइटोकाइनेसिस। साइटोकाइनेसिस मतलब क्या, अब देखो मैंने क्या बोला था, एक सेल होगा जिसके पास एक न्यूक्लियस है, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, न्यूक्लियर डिवीजन करोगे, मतलब यहाँ पे दो न्यूक्लियर बनाओगे। ये हम लोग ने अचीव कर लिया, हम लोग ने बना लिया, ठीक है, दो न्यूक्लियस बनाना हम लोग ने सीख लिया। अब सिर्फ हम लोग क्या करना है, साइटोप्लाज्म को डिवाइड करना है, तो एक न्यूक्लियस यहां डालना है और एक न्यूक्लियस यहां डालना है। ये कैसे होता है, देखो साइटोप्लाज्म जो किससे बना हुआ है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बना हुआ है, और प्लाज्मा मेम्ब्रेन ना बहुत ही ज्यादा इलास्टिक होता है। तो जनरली क्या होगा, ऐसा प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगा, ठीक है, ऐसा तो गोला सा प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगा जिसके अंदर क्या है, दो न्यूक्लियस है, ठीक है। तो इनके ऊपर यहां से फोर्स लगना चालू हो जाएगा, ठीक है, साइड साइड से क्या हो जाएंगे ये लोग, फोर्स लगना चालू हो जाएंगे। इसको मिटा दूं मैं, ठीक है, कुछ ऐसा फोर्स लग रहा है, यहां से एक फोर्स लग रहा है और यहां से एक फोर्स लग रहा है, तो ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये धीरे बीच में से पिचकना स्टार्ट हो जाएगी। कैसे, यहां पे देखो कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर बनेगा, यहाँ पे एक सेल और यहाँ पे एक सेल, देख रहे हो बीच में से क्या होने लगी है, ये पिचक रही है। ऐसे सेल है तो ये धीरे धीरे क्या हो रहे हैं, ऐसे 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 फॉर्म हो रहे हैं, और कुछ टाइम बाद आएगा जब ये दो सेल ऐसे निकल जाएंगे। सिंपल सा यही चीज होता है, ठीक है। साइटोप्ला साइटोकाइनेसिस है उसके अंदर ज्यादा कुछ नहीं होता, बस ये जो दो सेल है ये क्या हो जाते हैं, धीरे धीरे पास आते हैं यहाँ से बीच से, और बीच से क्या हो जाते हैं, डिवाइड हो जाते हैं इक्वली। तो इसके बाद क्या होगा, एक सेल यहाँ पे फॉर्म हो जाएंगे, एक सेल यहाँ पे फॉर्म हो जाएंगे, समझा, ठीक है। साइटोकाइनेसिस समझा, एकदम इजी है, ठीक है। साइटोकाइनेसिस में तो कुछ भी नहीं है, आप लोगों को सिर्फ इतना ही लिखना है कि यस यहाँ पे एक सेल था जिसके पास दो न्यूक्लियस थे, अब वो धीरे धीरे क्या होने लगे, बीच से दबने लगे, मतलब सेंटर से क्या होने लगे, वो पुल्ड होने लगे, पुश किए जाने, पुश सॉरी पुल किए जाने लगे, ठीक है। इसे क्या बोलेंगे, सेंट्रीपिटल बोलेंगे या फिर सेंट्रीफ्यूगल बोलेंगे, बीच से लग रहा है ना, ऐसा फोर्स लग रहा है, ठीक है। तुम लोग डिसाइड करना, बताना मेरे को कमेंट सेक्शन में, ठीक है, कि इसको सेंट्रीपिटल बोलेंगे फोर्स या फिर सेंट्रीफ्यूगल बोलेंगे, क्योंकि मेरा थोड़ा सा हो जाता है कभी कभी गड़बड़, तो आप लोग कमेंट में बताना मुझे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो क्या है साइटोकाइनेसिस खत्म होता है। जैसे ही साइटोकाइनेसिस खत्म होगा हमारे पास दो डिफरेंट सेल है और दोनों सेल के पास क्या है, इक्वल नंबर ऑफ क्रोमोसोम है। कैसे, ध्यान दो वापस देखो कैसे दोनों के पास क्रोमोसोम है। जो सबसे पहले जो डॉटर पेरेंट सेल था उसके पास क्या था, सिस्टर क्रोमेटिड, ठीक है, उसके पास क्या था, सिस्टर क्रोमेटिड। और मैंने तुम लोगों को सिखाया है कि सिस्टर क्रोमेटिड है मतलब क्रोमोसोम के नंबर नहीं बढ़ते, तो मतलब यहां पे भी कितने क्रोमोसोम्स थे, 46, ठीक है, यहां पे भी कितने क्रोमोसोम्स थे, 46। अब देखो क्रोमोसोम के नंबर किस पे डिवाइड होते हैं, किस पे डिपेंड होते हैं, सेंट्रोमियर पे। सेंट्रोमियर क्या होता है जिसको नहीं पता, जिस बच्चे को, इसका जो बीच वाला पोर्शन है ना, ये देखो ये एक आर्म है, ये एक आर्म है, इसका जो बीच वाला पोर्शन है इसे हम लोग क्या कहते हैं, सेंट्रोमियर। तो अभी सिस्टर क्रोमेटिड पे क्या है, इसी सेंट्रोमियर पे दो क्रोमोसोम और दो आर्म और लग गए, तो यहाँ पे क्रोमोसोम के नंबर बढ़ेंगे नहीं, क्रोमोसोम के नंबर किस पे डिसाइड हो रहे हैं, सेंट्रोमियर पे, ठीक है। तो अब क्या होगा, यहाँ पे एक क्रोमोसोम आ गया, यहाँ पे एक क्रोमोसोम आ गया, ठीक है। तो इस पे भी कितने क्रोमोसोम है, यहाँ पे भी एक सेंट्रोसोम है, यहाँ सॉरी सेंट्रोमियर है, यहाँ पे भी एक सेंट्रोमियर है, तो इसका मतलब इसमें भी उतने ही 46 क्रोमोसोम होंगे, इतने भी इसमें भी उतने ही 46 क्रोमोसोम होंगे। समझ में आया? डीएनए रेप्लिकेशन एस फेज में हुआ ही यही था क्योंकि आगे जाके क्या हो जाए, स्प्लिट हो जाए, इसीलिए हुआ था एस फेज में। एस फेज पता है ना तुम लोग को, जहां पे हम लोगों ने डीएनए को रेप्लिकेट किया था, डीएनए का कंटेंट डबल किया था, तो वहां पे इसलिए ही हुआ था ताकि ये क्या हो जाए, दो में सेपरेट हो जाए। समझा? ठीक है, समझा माइटोसिस, पूरा का पूरा माइटोसिस हम लोग ने कवर कर लिया है। तो जो मियोसिस वाला टॉपिक है, जो कि इसका नेक्स्ट टॉपिक है, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में आशा करता हूं कि ये क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा लेसन, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, ठीक है, सब सब कुछ अच्छे समझ में आ गया हो, तो प्लीज जो वीडियो है उसको लाइक कर देना। इंस्टाग्राम पे भी आके आप मुझे बता सकते हो कि सर एकदम समझ में आ गया, और अगर कोई डाउट है तो वो भी आप आके वहां पे पूछ लेना, ठीक है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में मियोसिस डिस्कस करते हुए, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।